नमस्कार, आप सभी बीए पार्ट प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों का आज के व्याख्यान में स्वागत है। आज हम हमारी जो प्रथम पेपर की जो दूसरी इकाई है, उस इकाई की जो समूह के बाद जो अगली अवधारणा है, जिसे संस्कृति कहते हैं, पर चर्चा करने जा रहे हैं। संस्कृति मानव व पशु में अंतर का मुख्य कारक है। यदि मानव से उसकी संस्कृति को वापस ले लिया जाए तो मानव भी पशु के समान एक प्राणी बचेगा। संस्कृति की मुख्य विशेषताओं पर बात करते हुए लेस्ली वाइट ने कहा कि संस्कृति मानव द्वारा ही निर्मित की गई है। इसके पीछे मानव के जो पांच विशेषताएं हैं उनके कारण ही संस्कृति का निर्माण संभव हुआ है। इन विशेषताओं पर एक एक करके हम चर्चा करेंगे। पहली जो विशेषता है वह है सीधे खड़े रह सकने की क्षमता। इस पृथ्वी पर जितने भी जीव हैं जिनमें जीवन पाया जाता है, उन सभी जीवों में केवल और केवल मानव ही एक ऐसा प्राणी है जो बिल्कुल सीधा खड़ा रह सकता है। इसके अलावा अन्य जो जीव हैं वह सीधे खड़े नहीं रह सकते हैं। यह पहली विशेषता है सीधे खड़े रह सकने की क्षमता जो मानव के पास ही है। दूसरी विशेषता जो मानव में है वह है स्वतंत्रता पूर्वक घुमाए जा सकने वाले हाथ, अर्थात इस पूरे विश्व जगत के सभी जीवों में मानव ही एक मात्र ऐसा प्राणी है जो अपने हाथों को सभी जगह चारों तरफ घुमा सकता है। तीसरी जो विशेषता मानव के अंतर्गत पाई जाती है वह है तीक्ष्ण एवं केंद्रित की जा सकने वाली दृष्टि, अर्थात संपूर्ण विश्व जगत में जितने भी जीव हैं उन जीवों में मानव की जो नेत्र है, मानव की जो दृष्टि है वह तीक्ष्ण है और केंद्रित की जा कर सकने की क्षमता मानव रखता है। अन्य जो जीव हैं उनमें नेत्र तो हैं लेकिन नेत्रों में इस तरीके से तीक्ष्णता व केंद्रित की जा सकने वाली क्षमता नहीं है।
इसके अलावा चौथी विशेषता, मेधावी मस्तिष्क। संपूर्ण जीव जगत में मानव ही एक ऐसा जीव है जिसका मस्तिष्क मेधावी है, अर्थात वह सोच सकता है, समझ सकता है, परख सकता है और साथ ही वह याद, याददाश्त भी रख सकता है। समस्त जीवों में केवल और केवल मानव ही एक ऐसा जीव है जिसकी याददाश्त अधिकतम होती है। इसके पश्चात जो पांचवी विशेषता है वह है प्रतीकों का निर्माण करने की क्षमता। मानव प्रतीकों का निर्माण कर सकता है। यह प्रतीक किसी भी रूप में समाज में हो सकते हैं। प्रतीक का अर्थ चिन्ह से होता है। किसी भी वस्तु को, किसी भी संगठन को, किसी भी संस्था को हम किसी ना किसी प्रतीक के माध्यम से जानते हैं। उदाहरण के लिए अशोक चक्र भारत का संविधान का प्रतीक चिन्ह है। इसी तरह अन्य चिन्ह भी हैं, वैवाहिक होने का चिन्ह। इस तरह मानव के पास प्रतीकों का निर्माण करने की क्षमता होती है और यही क्षमता संस्कृति के निर्माण में सहायक है। ये पाँचों विशेषताएँ जब लेस्ली वाइट चर्चा करते हैं और कहते हैं इन पाँचों विशेषताओं के कारण ही संस्कृति का निर्माण मानव कर सका और दूसरे जो जीव हैं उनमें संस्कृति का निर्माण नहीं हो सकता है। संस्कृति शब्द संस्कृत भाषा से लिया गया है। संस्कृति और संस्कार दोनों शब्द संस्कार से बने हैं। संस्कार का अर्थ है कृत्यों की पूर्ति, अर्थात एक हिंदू अपने जन्म से अनेक प्रकार के संस्कार करता है जिनमें उसे विभिन्न प्रकार की भूमिकाएँ निभानी पड़ती हैं। संस्कृति की जो सबसे उत्कृष्ट परिभाषा है वह एडवर्ड टाइलर ने दी है। एडवर्ड टाइलर माने हुए अमेरिकन समाजशास्त्र अमेरिकन मानवशास्त्री हैं या कहें कि सामाजिक मानवशास्त्री हैं, ने संस्कृति की संपूर्ण परिभाषा दी है। टाइलर के अनुसार संस्कृति वह जटिल समग्रता है जिसमें ज्ञान, विश्वास, कला, आचार, कानून और ऐसी ही अन्य क्षमताएँ और आदतों का समावेश होता है जो मनुष्य समाज का एक सदस्य होने के नाते प्राप्त करता है। इस परिभाषा को हम थोड़ा विस्तार से समझेंगे। परिभाषा थोड़ी लंबी है परंतु सबसे सरल परिभाषा है। समझने के पश्चात आपको लगेगा कि यह परिभाषा सर्वोत्तम परिभाषा है। इस परिभाषा के माध्यम से हम संस्कृति के समस्त पक्षों को समझ सकते हैं, परिभाषित कर सकते हैं।
टाइलर कहते हैं, संस्कृति वह जटिल समग्रता है, अर्थात संस्कृति बहुत व्यापक और जटिल है और सभी जगह फैली हुई है। इसके अंतर्गत ज्ञान, मनुष्य का जो ज्ञान है, ज्ञान किसी भी रूप में हो, वह समस्त ज्ञान इसके अंतर्गत आता है। विश्वास, मानव के जो भी विश्वास हैं, धर्म के प्रति, कार्य करने के प्रति, जीवन जीने के प्रति, वह सभी विश्वास भी संस्कृति के अंतर्गत शामिल होते हैं। कला कला किसी भी तरह की कला जिसके माध्यम से हम प्रकृति प्रदत्त वस्तुओं को और सुंदरता प्रदान करते हैं या उन्हें मानव के उपयोगी बनाते हैं, वह समस्त कला संस्कृति के अंतर्गत आती है। उदाहरण के लिए यदि आप <coughs> कपड़ों के माध्यम से कपड़े पहनने का तरीका, कपड़े बनाने का तरीका, मिट्टी के माध्यम से मिट्टी के बर्तन बनाने की कला, लकड़ी के माध्यम से लकड़ी के उपकरण बनाने की कला, लोहे के माध्यम से लोहे के उपकरण बनाने की कला, ऐसी समस्त कलाएँ संस्कृति के अंतर्गत आती आचार, कानून। आचार और कानून से, आचार से तात्पर्य मानव के द्वारा, समाज के द्वारा निर्धारित प्रतिमानों के माध्यम से कार्य करने के तरीकों से होता है और कानून एक लिखित संविदा है जिसके आधार पर, जिसके उल्लंघन पर समाज एक संस्था के माध्यम से मानव को दंडित करता है। ये सब संस्कृति के अंतर्गत आती हैं। साथ ही ऐसी ही अन्य क्षमताएँ एवं आदतों का समावेश जो मनुष्य समाज का एक सदस्य होने के नाते प्राप्त करता है, अर्थात समाज के माध्यम से जो मनुष्य एक नया शिशु जो जो भी सीखता है, वह सब संस्कृति का भाग होता है। इस अर्थ में टाइलर की परिभाषा बहुत विस्तृत परिभाषा है। संस्कृति को संपूर्ण रूप से अर्थ प्रदान करने वाली परिभाषा है, क्योंकि टाइलर कहते हैं कि संस्कृति वह जटिल समग्रता है जिसमें ज्ञान, विश्वास, कला, आचार, कानून तथा ऐसी ही अन्य क्षमताएँ एवं आदतों का समावेश है जो मनुष्य समाज का एक सदस्य होने के नाते प्राप्त करता है। अतः आप सब विद्यार्थियों से मेरा ये विनम्र अनुरोध भी है कि आप इस परिभाषा को कंठस्थ कर लें और ये मान के चलें कि दो नंबर का जो प्रश्न पूछा जाता है आपके प्रश्न पत्र में, उसमें संस्कृति की परिभाषा निश्चित रूप से पूछी जाएगी। अब हम आगे चलते हैं संस्कृति की अन्य परिभाषाओं पर। संस्कृति की जो दूसरी परिभाषा है वह मजुमदार एवं मदान के द्वारा लिखी गई है। मजुमदार एंड मदान ने अपनी एक किताब लिखी है, सामाजिक मानवशास्त्र एक परिचय, an introduction to social anthropology. यह हिंदी और अंग्रेजी दोनों में उपलब्ध है। यह पुस्तक आपका जो सेकंड पेपर है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है और विद्यार्थी मुझे जो सूचना प्राप्त हो रही है, व्यक्तिगत रूप से भी वह विद्यार्थी व्हाट्सएप ग्रुप पे मुझे पुस्तकों के बारे में कह रहे हैं, तो मैंने अभी थोड़ा विराम दिया, लेकिन फिर भी मैं अपने इस व्याख्यान के माध्यम से बता दूँ कि सेकंड पेपर के लिए मजुमदार एवं मदान की जो किताब है सामाजिक मानवशास्त्र एक परिचय हिंदी में और social social anthropology, an introduction to social anthropology, an introduction to social anthropology Majumdar Madan की किताब आपके सेकंड पेपर के लिए बहुत उपयोगी है। वह भी संस्कृति की जो परिभाषा देते हैं उस किताब में, उसमें बड़ा सरल तरीके से लिखते हैं कि लोगों के जीवन जीने के ढंग को संस्कृति कहते हैं, अर्थात मनुष्य मानव जिस तरीके से अपना जीवन जीता है वह संस्कृति है। इसके अलावा पिंगटन की परिभाषा है, संस्कृति उन भौतिक और बौद्धिक साधनों और कारणों का संपूर्ण योग है जिनके द्वारा मानव अपनी प्राणीशास्त्रीय तथा सामाजिक आवश्यकताओं की संतुष्टि तथा अपने पर्यावरण से अनुकूलन करता है। अर्थात इस पर्यावरण के माध्यम से, पर्यावरण में की उपलब्धता के माध्यम से मानव ने अपने बौद्धिक विकास के माध्यम से जो भी भौतिक एवं अभौतिक साधनों को निर्मित किया है वह सब संस्कृति के अंतर्गत आते हैं। एक हर्शकोविट्स की परिभाषा है, बहुत सरल है, बहुत संक्षिप्त परिभाषा है, बहुत सारगर्भित परिभाषा है। यह परिभाषा है कि पर्यावरण का मानव निर्मित भाग संस्कृति है, अर्थात मानव ने पर्यावरण के माध्यम से जो भी निर्माण किया है, चाहे वह मूर्त है चाहे वह अमूर्त है, संस्कृति के अंतर्गत आता है। हॉबल की एक परिभाषा है। हॉबल कहते हैं कि संस्कृति सीखे हुए व्यवहार प्रतिमानों का कुल योग है जो किसी समाज के सदस्यों की विशेषता है और जो प्राणीशास्त्रीय विरासत का परिणाम नहीं है। अर्थात हॉबल समाजीकरण के माध्यम से संस्कृति को परिभाषित करते हैं। एक लिंटन की परिभाषा है। लिंटन कहते हैं कि संस्कृति ज्ञान, धारणाएं एवं प्राकृतिक व्यवहार के प्रतिमानों का कुल योग है जिसके सभी भागीदार होते हैं तथा जो हस्तांतरित की जाती है। अर्थात लिंटन कहते हैं कि संस्कृति एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में गमन करती है और समस्त प्रकार के जो ज्ञान, धारणाएं, प्राकृतिक व्यवहार हैं, प्रतिमान हैं, वह सब संस्कृति के अंतर्गत आते हैं।
संस्कृति की इन छह परिभाषाओं के आधार पर यह कह सकते हैं कि एक समाज विशेष के संपूर्ण व्यवहार प्रतिमान अथवा समय जीवन विधि को ही संस्कृति के नाम से जानते हैं। अर्थात जो भी भिन्न भिन्न समुदाय हैं भिन्न भिन्न समाज है, वह समाज प्रत्येक समाज के अपने संपूर्ण व्यवहार प्रतिमानों को तथा समय विशेष, समय जीवन विधि को ही हम संस्कृति कहते हैं। उदाहरण के लिए राजस्थानी लोग साफा पहनते हैं, दाल बाटी चूरमा इनका मुख्य भोजन है, विशेष भोजन है। वहीं दक्षिण भारत के लोगों का भोजन चावल से बने पदार्थ होते हैं और साथ ही समुद्र नज़दीक होने के कारण वह मछली का उपयोग भी करते हैं। इसलिए वहाँ की संस्कृति चावल और मत्स्य उत्पादन से संबंधित है। राजस्थान रेगिस्तानी इलाका है, यहाँ दाल बाटी चूरमा की संस्कृति है, यहाँ का परिधान भी अलग है। इस तरीके से प्रत्येक समाज विशेष के जीवन जीने के ढंग को हम उस समाज विशेष की संस्कृति के नाम से जानते हैं। आज के अध्याय में हमने केवल और केवल संस्कृति को मानव ही क्यों निर्मित कर पाया, उन पाँच विशेषताओं की चर्चा की जो लेस्ली वाइट ने आपके सामने रखे। सीधे खड़े हो सकने की क्षमता, स्वतंत्रता पूर्वक घुमाए जा सकने वाले हाथ, मेधावी मस्तिष्क, तीक्ष्ण एवं केंद्रित की जा सकने वाली दृष्टि और प्रतीकों का निर्माण करने की क्षमता। ये पाँचों विशेषताएँ मानव के अंतर्गत मानव में पाई जाती हैं। अतः केवल संपूर्ण जीव जगत में केवल मानव ही ऐसा जीव है जिसने संस्कृति को निर्मित किया। इसके पश्चात हमने संस्कृति की छह विद्वानों की परिभाषाओं का अध्ययन किया। टाइलर की परिभाषा सर्वोत्तम परिभाषा है। इसके पश्चात अगर सबसे सूक्ष्म जो परिभाषा है वह हर्शकोविट्स की है, सारगर्भित परिभाषा है। पर्यावरण का मानव निर्मित भाग हर्शकोविट्स के अनुसार संस्कृति है। अतः आज के संस्कृति के व्याख्यान से हम केवल संस्कृति के अर्थ और परिभाषा को ही समझ पाएँगे। अगला जो हमारा व्याख्यान होगा वह संस्कृति की विशेषताओं के संदर्भ में होगा। संस्कृति सामान्य बोलचाल की भाषा में आम जीवन में प्रयोग किया जाने वाला शब्द है। समाजशास्त्री इसे विशेष अर्थों में लेते हैं। अतः आप सभी विद्यार्थियों से भी मेरा यह अनुरोध है कि संस्कृति के अंतर्गत सभी पक्षों को सम्मिलित करें जो मानव के द्वारा निर्मित है, चाहे वह बाल बांधने का तरीका है, खाना खाने का तरीका है, या सोने का तरीका है, या आपके जीवन में किसी भी तरह की जीवन विधि है, वह संस्कृति से जुड़ती है। साथ ही समस्त प्रकार के आविष्कार, समस्त प्रकार के उत्पादन, जो चाहे कृषि क्षेत्र में हो, चाहे उद्योगों में हो, चाहे सर्विस सेक्टर में हो, सभी के सभी संस्कृति के अंतर्गत आते हैं। अतः संस्कृति एक व्यापक जटिल अवधारणा है, समग्रता है, इसे रुचिपूर्ण तरीके से आप अध्ययन करें। और आज के व्याख्यान में इतना ही हम रखेंगे। अगले व्याख्यान में हम संस्कृति की विशेषताओं पर चर्चा करेंगे। धन्यवाद।